दोस्तों, पिछले दो हफ्ते से game of bitcoins चैनल पर आपने नोटिस किया है कि मैं एक के बाद एक ऐसे पोटेंशियल प्रोजेक्ट्स को टेस्ट कर रहा हूं जिनमें एप्टॉस या एप्टॉस से ज़्यादा वैल्यू की AIRDROP मिलने के चांसेस हैं। एक के बाद एक लगातार वीडियोस बने हैं चैनल पर, पुराने सारे वीडियोस आप आके देख सकते हैं, सब के सब अभी एक्टिव हैं और हर एक को आप ट्राई कर सकते हैं। आपकी कन्वीनियंस के लिए प्लेलिस्ट सेक्शन में अगर आप जाएंगे, यहाँ पर आपको crypto AIRDROP की स्पेसिफिक डेडिकेटेड एक प्लेलिस्ट मिलेगी। सारे प्रोजेक्ट्स आपको एक साथ यहाँ पर लिस्टेड मिलेंगे। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही साथ दबा दीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन ताकि एक भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपका मिस ना हो, क्योंकि एक भी वीडियो मिस करने का मतलब है पोटेंशियली हज़ारों लाखों रुपए का नुकसान। और साथ ही साथ ये भी इंश्योर करिए कि आप मुझे Twitter पर भी फॉलो करें, क्योंकि Twitter पे अगर कोई क्विक अपडेट होता है तो मैं आपके साथ Twitter पे शेयर करता हूँ। तो आज का वीडियो जिस पे हम कवर करने वाले हैं नेटवर्क को, वो है sei network. जैसे मैंने आपके साथ कुछ देर पहले Twitter पर ये शेयर किया, sei network डिसेंट्रलाइज्ड नैस्डैक बोला जा रहा है, जो कि स्पेसिफिकली है specialised for exchanges, unparalleled speed, security first. तो इस टाइप से ये लोग बिल्ड कर रहे हैं। First sector specific layer one blockchain है, तो बहुत टारगेटेड है, जो स्पेसिफिकली फोकस कर रही है स्पेशलाइज्ड trading के लिए। अब अच्छी बात यह है कि इन्होंने ऑफिशियली अनाउंस किया हुआ है कि जो लोग भी इनके टेस्टनेट में पार्टिसिपेट करेंगे उनको AIRDROP के पूरे पूरे चांसेस मिलेंगे। और यहाँ पर मल्टीपल राउंड्स चल रहे हैं। अभी हम फोर्थ राउंड पे हैं, पहले तीन राउंड्स ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं और इसको कहा जा रहा है act 4। तो act 4 की कुछ मिशंस हैं। अगर आपने act 2 कंप्लीट किया होगा तो मोर और लेस सेम ही मिशंस हैं। Act 4 में भी आपको वही सारे स्टेप्स करने होंगे, बट इस वीडियो में हम एक एक स्टेप के थ्रू गो थ्रू करेंगे और पूरा मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको ये एग्जीक्यूट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप, आपको वॉलेट्स वगैरह इंस्टॉल करने हैं। अगर आपने पुराने वीडियोस देखे हैं तो आपके पास केपलर वॉलेट ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगा, नहीं है तो इस वेबसाइट के थ्रू जाके, जिनके लिंक्स सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, केपलर वॉलेट को आपको इंस्टॉल करना है। केपलर वॉलेट इंस्टॉल करने के बाद जब आप इंस्टॉल कर लेंगे, पूरा सेटअप कर लेंगे, उसको ओपन करेंगे, यहाँ पर ऊपर ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल एंड में आपको यहाँ पे बीटा सपोर्ट की कुछ ऑप्शंस मिल रही होंगी। यहाँ पे सेई टेस्टनेट जो है वो ऑलरेडी इंक्लूडेड होगा, इसको आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपका एक सेई वॉलेट एड्रेस जनरेट हो जाएगा। ये वॉलेट एड्रेस आप कॉपी करेंगे। फंड्स रिक्वेस्ट करने के लिए, टेस्टनेट फंड्स रिक्वेस्ट करने के लिए आपको डिस्कॉर्ड ज्वाइन करने पड़ेगा इनका। डिस्कॉर्ड जब आप ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे एक टेस्टनेट चैनल होगा जिसके अंदर एक सब चैनल है अटलांटिक वन फॉसेट।
यहाँ पर आपको दो कमांड्स रन करने हैं जो आपने वॉलेट एड्रेस कॉपी किया है। सबसे पहला आपको कमांड रन करना है F A U C E T यानी कि फॉसेट, स्पेस डालना है और अपना वॉलेट एड्रेस कॉपी करके आप एंटर कर देंगे। जब ये एंटर करेंगे तो आपके वॉलेट में यहाँ पर केपलर वॉलेट में आप जाके देखेंगे तो कुछ सही टोकन्स आ जाएंगे। जो दूसरा कमांड आपको रन करना है ये रिसीव करने के बाद सेम चीज़ एक्सक्लेमेशन मार्क फॉसेट स्पेस डाल के आप डालेंगे यू एस टी टू, फिर स्पेस डालेंगे और यहाँ पर फिर से अपना वॉलेट एड्रेस एंटर करेंगे। तो ये आपको यहाँ पर U S T two tokens भेज देगा। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट एक मिलियन यू एस टी टोकन्स आपके वॉलेट में आ जाएंगे। ये आपका हो गया तो आपके वॉलेट सेट हो जाएंगे। बस नेक्स्ट स्टेप आपको करना है सीधा यहाँ पे टेस्टिंग स्टार्ट। अब टेस्टिंग स्टार्ट करने से पहले एक फॉर्म जो है आप पहले भर के रख सकते हैं, वो है registration form, incentivise testnet registration form. अगर आपने पहले भरा हुआ है तो दोबारा भरने की ज़रूरत नहीं है, बट ये फॉर्म आपको इनिशियली यहाँ पे भरना है, भर के सबमिट करना है, उसके बाद आप टेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि जितनी आप यहाँ पे टेस्टिंग करेंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपके कुछ पॉइंट्स जनरेट होंगे। तो इफ़ेक्टिवली ये आपको अगर हो सके तो रोज़ अगर आप टेस्ट करते रहेंगे जब तक ये एंड नहीं हो जाता, उतने ही ज़्यादा पॉइंट्स आप इकट्ठे कर लेंगे। तो यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट जो है वो पाँच ट्रांजैक्शंस पर वॉलेट पर डे की हैं, जो भी हम टास्क करेंगे। तो पाँच बार आपको ट्रांजैक्शंस करनी है, दिन में एक बार करेंगे तो आपके पाँच पॉइंट यहाँ पे जनरेट हो जाएंगे। ये हर रोज़ आप करेंगे तो उतने ही पॉइंट्स आपके यहाँ पर इकट्ठे होते रहेंगे और जितने आप पॉइंट्स इकट्ठे कर लेंगे उसके हिसाब से ही बाद में आपको airdrop की एलोकेशन अलॉट होगी। तो जो फॉर्म्स आपको सबमिट करना है टेस्टिंग कंप्लीट करने के बाद हर रोज़, वो ये वाला फॉर्म है। तो इफ़ेक्टिवली यहाँ पर जो भी आप टेस्टिंग करेंगे उसको रिकॉर्ड करेंगे और फाइनली टेस्टिंग कंप्लीट करने के बाद हर रोज़ ये फॉर्म सबमिट करेंगे। अब जो भी आप टास्क कंप्लीट करेंगे, मान लीजिए दिन में तीन टास्क कंप्लीट करते हैं, तीन different type of task complete करते हैं, तो तीन बार आपको ये फॉर्म भरना पड़ेगा हर एक का प्रूफ देने के लिए। अगर आप एक ही करते हैं तो एक बार आपको भरना पड़ेगा। तो जो टास्क हैं वो ये सारे हैं यहाँ पे। अगर आपने इनमें से कोई भी एक टास्क किसी एक दिन में कंप्लीट किया है तो बस यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको वो सबमिट करना है। अब मैं आपको यहाँ पे करके दिखाऊंगा कि कैसे आप टास्क यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर टास्क है place five limit orders on Vortex, इसी टाइप से दूसरा टास्क है place five market orders on Vortex, और कुछ और टास्क हैं यहाँ पे जो आप आगे खुद पढ़ सकते हैं, खुद एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसे गेट लिक्विडेटेड ऑन वॉर्टेक्स, अगर आपकी लिक्विडेशन वॉर्टेक्स में हो जाती है तो वो अभी एक टास्क बन जाता है, वो आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। बट जो सबसे सिंपल है, जो दिन में आप इजीली दस पॉइंट्स यहाँ पे कमा सकते हैं, वो है place five limit orders on Vortex और place five market orders on Vortex. तो ये इफेक्टिवली दस आपको ऑर्डर्स या दस ट्रांजैक्शंस आपको वॉटेक्स पे डेली करनी है और आपके दिन के यहाँ पे दस पॉइंट्स जो हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे। उसके बाद कोई और आप करना चाहें तो कर सकते हैं। तो लिमिट ऑर्डर प्लेस करना या मार्केट ऑर्डर प्लेस करना एक ही टाइप से प्लेस होता है, ज़्यादा कुछ उसमें डिफरेंस नहीं है। तो हम यहाँ पे लिमिट ऑर्डर्स प्लेस करते हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे करना है। तो उसके लिए आपको जाना है यहाँ पे वॉटेक्स पे। इसी वेबसाइट पे आपको सारे जो टास्क हैं वो एग्जीक्यूट करने हैं। आपको अपना केपलर वॉलेट कनेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे इनिशियली आपको फंड्स डिपॉजिट करने हैं। तो जो आपको केपलर के अंदर यहाँ पे U S T two funds मिले होंगे उस पर यहाँ पे आप डिपॉजिट पे क्लिक करेंगे। आपकी मर्ज़ी है कितने डिपॉजिट करने हैं, मान लीजिए दस हज़ार करने हैं या फिर हज़ार करने हैं, उतना अमाउंट एंटर करेंगे। उसके बाद कर देंगे डिपॉजिट पे क्लिक। केपलर वॉलेट में एक ट्रांजैक्शन आएगी, उसको अप्रूव कर देंगे। तो जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो आपके यहाँ पर वॉटेक्स के अंदर फंड्स वो हैं जो डिपॉजिट हो जाएंगे। तो ये दस हज़ार यहाँ पे यू एस टी टू मेरे यहाँ पे डिपॉजिट हो गए। अब आपको सारे के सारे एक ही बारी में नहीं यूज़ करने हैं, आप दस परसेंट एक ट्रांजैक्शन में या पाँच परसेंट एक ट्रांजैक्शन में आके यूज़ कर सकते हैं। तो वॉटेक्स वेबसाइट पे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिख रही हैं, एक है पोर्टफोलियो, दूसरा है ट्रेड, तीसरा है ब्रिज। तो हमें अब फंड्स डिपॉजिट हमारे हो गए हैं, तो हमें यहाँ पर अब ट्रेड पे जाना है और वो लिमिट ऑर्डर्स प्लेस करने हैं। अब जो टास्क आपने देखा होगा यहाँ पे पांच लिमिट ऑर्डर जो आपको प्लेस करने हैं, इसके लिए यहीं पे नीचे है प्रूफ ऑफ कंप्लीशन, जहाँ पे आपको जो भी आप ट्रांजैक्शन कंप्लीट करेंगे वो ट्रांजैक्शन आईडीज़ आके पेस्ट करने हैं। और दूसरा है यहाँ पे स्क्रीनशॉट, जो भी ट्रांजैक्शंस कंप्लीट होंगी उसकी स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पर उसका लिंक प्लेस करना है। तो अब क्योंकि हम पाँच एक साथ कर रहे हैं यहाँ पर, तो इफेक्टिवली आपको यहाँ पे जाना है वॉटेक्स पर, ट्रेडिंग स्क्रीन पर है, आपको लिमिट ऑर्डर प्लेस करना है तो यहाँ पे लिमिट आके सेलेक्ट करेंगे। मार्केट ऑर्डर करना है तो मार्केट सेलेक्ट करेंगे। अभी हम लिमिट कर रहे हैं तो लिमिट हमने सेलेक्ट कर लिया। प्राइस यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ दस। ऑर्डर अमाउंट में डाल देता हूँ यहाँ पे वन। उसके बाद नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे और इधर ही आएगा कंफर्म लिमिट बाय, इस पर हम क्लिक करेंगे। इधर अप्रूव करते ही यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन जनरेट होगी। यहीं पे एक पॉपअप आएगा जिसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे होगी इस पे आपको व्यू ऑन एक्सप्लोरर पे यहाँ पर आके क्लिक करना है। जब ये आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो ट्रांजैक्शन आईडी एक आएगा, यहाँ पे हैश देख रहे होंगे, इसको आपको यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर लेना है। तो ये जब आपने कॉपी कर लिया, इसके बाद आप जाएंगे नोटपैड में, यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन पेस्ट कर देंगे और डाल देंगे आगे एक कॉमा। तो ये आपकी पहली ट्रांजैक्शन हो गई, इसका आपने आईडी कॉपी कर लिया। इस तरीके से आपको चार और ट्रांजैक्शंस करनी है तो आपकी पांच लिमिट ऑर्डर की ट्रांजैक्शंस जो है वो कंप्लीट हो जाएंगी। तो एक और यहाँ पर करते हैं, कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको एक बार फिर से कंफर्म लिमिट बाय पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे फिर से अप्रूव करेंगे।
फिर से एक पॉपअप आएगा जिसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि पॉपअप अगर मिस हो गया तो आप दोबारा इसको अभी फ़िलहाल कॉपी नहीं कर पाएंगे। तो इसको क्लिक करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे फिर से नीचे स्क्रॉल करेंगे, ट्रांजैक्शन आईडी कॉपी करेंगे और हम यहाँ पे जाएंगे अपने नोटपैड में, इसको पेस्ट कर देंगे। फिर एक कॉमा डालेंगे क्योंकि हमें तीन और ट्रांजैक्शंस करनी है। तो ऐसे करके आपकी सारी ट्रांजैक्शंस यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएंगी। अब ये पांच ट्रांजैक्शंस जब आपने यहाँ पे कंप्लीट कर ली, उसके बाद आप सेम चीज़ यहाँ पर मार्केट ऑर्डर के साथ भी कर सकते हैं। बट ट्रांजैक्शंस कंप्लीट करने के बाद आप यहाँ पे जाएंगे ट्रेड हिस्ट्री में। यहाँ पे जितनी भी आपने ट्रांजैक्शंस करी होंगी हर एक की यहाँ पे एक लिस्ट होगी, या फिर आप सीधा जा सकते हैं यहाँ पे पोर्टफोलियो पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे जाएंगे ट्रेड हिस्ट्री में, ये सारी आपको यहाँ पे लिस्ट दे देगा। इसका आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट लेंगे अपनी ट्रेड हिस्ट्री का, चाहे तो अपना पूरा का पूरा यहाँ पे स्क्रीन ले सकते हैं। पाँच हैं, पांच ट्रांजैक्शंस, तो वो आप सारी यहाँ पे आके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि ये स्क्रीनशॉट हमें चाहिए एज अ प्रूफ कि हमने ट्रांजैक्शंस कंप्लीट करी हैं। अब इस फॉर्म के अंदर डायरेक्टली आप स्क्रीनशॉट नहीं डाल सकते, स्क्रीनशॉट का एक लिंक डालना है। उसके लिए हम एक और वेबसाइट यूज़ करेंगे स्क्रीनशॉट को अपलोड करने के लिए। इस लिंक पे आपको सिर्फ अपनी जो स्क्रीनशॉट आपने ली है उसको अपलोड करना है। तो ये इमेज अपलोड हो गई। यहाँ पे बस मैं क्लिक करूँगा ग्रैब लिंक पे, तो ये ग्रैब लिंक जब आ गया, इसको मैंने कर दिया यहाँ पे कॉपी, और अगेन सेम चीज़ आप यहाँ पे आके पेस्ट कर सकते हैं। तो ये आपके पास ट्रांजैक्शंस हो गई और साथ ही साथ आपका लिंक हो गया इमेज का। इसके बाद आपको सीधा आके यहाँ पर फॉर्म भरना है। तो फॉर्म में आपका ईमेल एड्रेस होगा, आपका नाम होगा, डिस्कॉर्ड हैंडल होगा, act 4 ही है, एक ही ऑप्शन है, इसको सेलेक्ट करेंगे। आपने लिमिट ऑर्डर्स प्लेस किए हैं तो यहाँ पे लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे। पांच आपके यहाँ पर ट्रांजैक्शंस होंगी, तो यहाँ पे सीधा सीधा मैं आपको सिर्फ एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ, अभी हमने दो ही करी थी। तो यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे और इधर ही जाके आप यहाँ पर ऐसे पेस्ट कर देंगे। तो ये सारी ट्रांजैक्शंस की लिस्ट यहाँ पे आ गई। फिर ये आपको चाहिए यहाँ पे इमेज का यूआरएल, यहाँ पे जाएंगे, फिर से हमने एक इमेज का यूआरएल क्रिएट किया है, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पर आके हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो ये लिंक आ गया। इसके बाद आप अगर चाहें तो, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो मेरा referral Wallet एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे referral मिशंस के अंदर ही यहाँ पे पेरेंट के अंदर मेरा वॉलेट एड्रेस डालना है, जो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, ये एड्रेस पेस्ट कर सकते हैं। दूसरा, आपको अपना खुद का भी वॉलेट एड्रेस यहाँ पे डालना है, वो आप सीधा सीधा केपलर वॉलेट में जाके अपना यहाँ पे क्लिक करके कॉपी करेंगे और यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन सबमिट करके आप इसको फाइनली फॉर्म को यहाँ पे आके सबमिट कर सकते हैं। तो आपके उस दिन के जो टास्क हैं वो कंप्लीट हो गए। तो आपने ये अभी लिमिट ऑर्डर के लिए किया है, सेम चीज़ आप चाहें तो मार्केट ऑर्डर के लिए कर सकते हैं या फिर किसी और मिशन के लिए यहाँ पे आके कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पे अर्न करने के लिए आपको ये डेली करना है। जितना ज़्यादा आप करेंगे उतने ही ज़्यादा आपको यहाँ पे पोटेंशियली AIRDROP बड़ी मिलने के चांसेस होंगे, क्योंकि AIRDROP तो आपको यहाँ पे मिलेगी ही मिलेगी, क्योंकि ये इंसेंटिवाइज्ड Testnet है और ये sei network ने ऑलरेडी अनाउंस किया हुआ है। तो ये था दोस्तों मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.